हलो स्टूडेंट, कल हम लोगों ने कच्छा दस हिंदी व्याकरण में रचना के आधार पर वाक के भेद में सन्युक्त वाक, मिस्र वाक और आश्रित उपवाक के कितने भेद होते हैं उसके बारे में पढ़ा आज हम लोग आश्रित उपवाक के भेद संग्या उपवाक, विसेशन उपवाक और क्रिया विसेशन उपवाक के विसे में पढ़ेंगे पहला संग्या उपवाक के प्रधान उपवाक में प्रयूक्त संग्या के इस्थान पर जो उपवाक क्रियोक किया जाता है उन्हें संग्या उपवाक के कहते हैं ये साधारतह की से जुड़े होते हैं यानि संग्या उपवाक की जो है प्रधान उपवाक में प्रियुक्त संग्या के अस्थान पर जो प्रधान उपवाक के होता है उसमें संग्या की इस्थान पर जो वाक के प्रियोग किया जाता है संग्या यानि राम, स्याम, गीता, सीता उसके अस्थान पर जो उपवाक के प्रयोग किया जाता है उन्हें संग्या उपवाक के कहते हैं ये जो है साधानता की से जुड़े होते हैं जैसे ममता ने कहा कि अच्छे सभाव से ही मनुष्य सब को जीतता है यानि इसमें ममता हमारी संग्या है तो प्रधान उपवाक में परियुक्त संग्या तो यह हमारा प्रधान उपवाक के है ममता ने कहा प्रधान उपवाक के इसमें संग्या जो है ममता है तो ममता के अस्थान पर जो उपवाक के परियोग किया जाता है यानि ममता के अस्थान पर जिस वाक्य का प्रयोग किया जाता है वही जो है उसे संग्या उपवा के कहते हैं ये जो है की से जुड़ा होता है जैसे ममता ने कहा की जो है ब्रैकेट में किया गया है तो की एक जो है प्रधान उपवा के ममता ने कहा और आस्रित उपवाक है कि अच्छे सभाव से ही मनुष्य सब को जीतता है तो इसको जोडने का काम की कर रहा है तो ये जो है हमारा संग्या उपवाक हो गजाएगा इनसे पूछिए कि ये कौन है इनसे पूछिए कि ये कौन है तो इसमें इनसे पूछिए प्रधान उपवाक की ये कौन है ये आश्रित उपवाक के है इसके बाद दूसरा देखेंगे विशेशन उपवाक के विशेशन उपवाक की किसे कहते हैं जब आश्रित उपवाक के प्रधान उपवाक की संग्या या सर्वनाम की विशेशता बताता है जब आस्रित उपवाक के, किसकी प्रधान उपवाक की संग्या या सरुनाम की जो संग्या इसमें रहता है प्रयोग किया जाता है, उसकी जब ये विशेशता बताता है, तब इसको जो है विशेशन उपवाक की कहते हैं, नोट करके यहां पे लिखा गया है कि विशेशन उप उपवाक्यों का प्रारंब प्रायह जो जिससे जिसने जिस पर जिसके लिए जिसमें जिसको आधिसे होता है विशेशन उपवाक्य का प्रारंब जो है किस से होता है कि जो जिससे जिसने जिस पर जिसके लिए जिसमें जिसको आधिसे होता है जो सब्द के रूप जरूर चलत इन वाक्यों में जो है जो सब्द का यानि जो जो है हमेशा इसमें लगा रहता है इन वाक्यों में जो हमेशा लगा रहता है जैसे उधारन देखेंगे जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा यानि यहां पर जो लगा हुआ है तो जो जैसा कर प्रदान उप्वाक के प्रदान उप्वाक हो जाएगा यह उसके उपर क्या है आश्रीत यहीं यह वही मोर है जो कल नाच रहा था यानि यह प्रधान उपवाक के हो जाएगा यह वही मोर है यह प्रधान उपवाक के और जो कल नाच रहा था यह आस्रित उपवाक के यानि यह उसके उपर क्या है प्रधान उपवाक के उपर निर्भर है जिसमें साहस होता है सफलता उसके कदम चूमती है परधान उपवाक के है जिसमें साहस होता है सफलता उसके कदम चुमती है आस्रित उपवाक के यानि कि सफलता जो है तभी कदम चुमेगी जब जो है हमारे अंदर साहस रहेगा तो साहस हमारा परधान उपवाग के हो जाएगा और सफलता कदम चुमेगी आस्रित उपवाग के जो जीता वही सिकंदर जीतेंगे तभी सिकंदर कहलाएंगे यानि यह हमारा परधान उपवाग के और वही सिकंदर आस्रित उपवाग के फिर नेक्स्ट है क्रिया विसेशन उपवाग के जो उपवाग के प्रधान उपवाग के क्रिया की विसेशता बताते हैं जो उपवाग के प्रधान उपवाग के क्रिया की यानि उसमें कौन सा काम हो रहा है कौन सी क्रिया हो रही है जब उसकी विसेशता बताते हैं तब उन्हें जो है क्रिया विसेशन उपवा आपके कहते हैं नोट करके देखेंगे इसमें कि इस प्रकार के वाक्य में जब जहां जीतना जैसे आधिका प्रियोग होता है नोट करके देखेंगे कि इसमें जब जहां जैसे आधिका प्रियोग होता है जैसे उधान देखेंगे विबेका नंद जहां जहां गएं उनका आदर सतकार हुआ यानि यह हमारी क्रिया विसेशन है क्रिया की विसेशता बता रहा है तो यह हमारा क्रिया विसेशन हो जाएगा जैसे ही वर्षा समाप्त हुई मैं चल दी यानि वर्षा के समाप्त होते हुए जो है वह चल दी यानि जैसे यानि ये क्रिया की यानि वर्षा समाथ थुई वह चल दी जब अधिती छोटी थी बहुत सांत थी यानि कि यहां पे क्या है जब न तो यह हमारा क्रिया भी सेशन हो जाएगा नेक्ष देखेंगे वाक्य का रूपांत्रन वाक्य का रूपांत्रन हम कैसे करते हैं कि जैसे हमारा कोई वाक्य जो है सरल वाक्य में है तो उसको हम जो है सन्युक्त वाक्य में करेंगे जब उसको हम सन्युक्त वाक्य में बदलेंगे तो उसको वाक्य देखेंगे एक प्रकार की वाक्य को दूसरे प्रकार के वाक्य में परिवर्थन करने की प्रक्रिया को वाक्य के रूपांतरन कहा जाता है एक प्रकार के वाक्य को दूसरे प्रकार के वाक्य में जैसे हमारा कोई सरल वाक्य है उसको हम किसी और में जो है उसको convert करते हैं सन्यूक्त वाख्य में या मिस्रित वाख्य में तो ऐसे वाख्य को परिवर्थन करने की प्रकिया को ही वाख्य रूपांत्रन कहा जाता है उदारन देखेंगे जैसे हैं कि यहां पर पहला है कि लाल बद्य होते ही याता यात रुक गया यह हमारा सरल्ड़ चाहद लाल बठी के या दाएन यास रूक्य अब इसको जो है सन्यूगत वाक्य और मस्रित वाक्य कैसे बदलेंगे कि हुए यहां पैर बात में आता है इसके बाद या तायात यह तो यह दोनों को जोड़ने के लिए और का प्रियोग किया गया है तो यह हमारा जो है और लगा करके जब दोनों वाकि को जोड़ देंगे तो यह हमारा सन्यूपत वाक्य हो जाएगा इसके बाद है मिस्र वाक्य इसमें जो है जैसे ही लाल बत्ती हुई ये हमारा प्रधान उपवाक के है यातायात रुक गया ये आस्रित उपवाक के है तो जैसे ही यहाँ पे जैसे लगा दिया गया है तो जैसे ही लाल बत्ती हुई यातायात रुक गया ये तो मिस्र वाक में यानि कि लाल बत्ती होते ही यातायात रुकिया ये सरल वाक्य हो गया, दाल बत्ती हुई और यातायात रुकिया ये सन्युक्त वाक्य हो गया, जैसे ही लाल बत्ती हुई यातायात रुकिया ये मिस्र वाक्य हो गया, दूसरा देखेंगे, रभी को संस्कित पढ़नी है और व सरल वाक यह गया, 2 सरल वाक्य को जोड़ने के लिए बीच में और locks किया गया है, तो यह क्या हो जाएगा स determ my case कैसे बने आया कि रभी को संस्क åp hinge पढ़नी है और सीक्षक के घर गया यह हमारा सन्यूक्त वाक्य बन गया अब सन्यूक्त वाक्य को सरल वाक्य में बदलना है रभी शिक्छक के घर गया है, क्योंकि उसे संस्कित पढ़नी है, ये हमारा मिस्रवाक्य हो जाएगा, रभी शिक्छक के घर गया है, ये हमारा प्रधानूपुआ के हो जाएगा और आस्रितूपुआ की ये हो जाएगा, क्योंकि उसे संस्कित पढ़नी है, तीसरा देखेंग गंटी बजी चात्र घर चले गए यह दो सरलवाक्य है गंटी बजी पुनविराम है एक सरलवाक की यह हो गया चात्र घर चले गए एक सरलवाक की यह हो गया यानि इसमें दो सरलवाक्य है अब इसको जो है एक सरलवाक्य में कैसे बदलेंगे गंटी बजते ही छात्र घर चले गए ये एक सरलवाक्य हो जाएगा यानि इन दोनों को जो है पुनविराम बीच में से अटा करके जब दोनों को जोड़ेंगे तो गंटी बजते ही छात्र घर चले गए एक सरलवाक्य हो गया इसको सन्युक्त वाक्य में बदलने के लिए घंटी बजी और चात्र घर चले गए गंटी बजी एक सरलवाक्य चात्र घर चले गए दूसरा सरलवाक्य इसको और से जोड़ दिया गया तो घंटी बजी और चात्र घर चले गए इसके बाद है जैसे ही घंटी बजी छात्र घर चले गया जैसे यहां पर लग गया यानि यह मिस्रित वाक्य हो गया जैसे ही घंटी बजी छात्र घर चले गया यह हमारा मिस्र वाक्य हो गया तो हमने देखा कि रचना के आधार पर वाक के भेद पहले वीडियो में सरल वाक के तक पढ़े, दूसरे वीडियो में सन्युक्त वाक, मिसरित वाक के और तीसरे वीडियो में ये हमारा पुरा कम्पलीट हो गया तो आज हमारा जो है रचना के आधार पर वाक के भेद पूरा चैप्टर कम्प्लीट हो गया आप लोग इसको अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे इसकूल खुलने के बाद इसको जो है चेक किया जाएगा